हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है मेरी इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है GTU STUDENTS। तो फ्रेंड्स, आज है डेट एटीन्थ ऑफ सितंबर और आज की डेट में GTU की ओर से एक इम्पोर्टेंट सर्कुलर आया है जो यहाँ पे बेसिकली बात कर रहा है आपका obliterate और pulping of GTU theory examination answer book of summer 2024 examination। यानी कि अभी समर 2024 की जितनी भी स्टूडेंट्स की एग्ज़ाम हुई है, भले ही वो कौन से भी ब्रांच में हो, बी, एम ई या तो फिर डिप्लोमा, बी फार्मेसी, कौन सी भी, राइट, तो उन सभी स्टूडेंट्स जिन्होंने समर 2024 की एग्ज़ाम दी है, जो उन्होंने थियरी एग्ज़ाम दी थी GTU में, तो उनके जो आंसर बुक है तो वो सब पपलिंग के लिए जा रहे हैं। पपलिंग यानी कि आपका जो पेपर है, जो आपका आंसर बुक है, वो रिसाइकलिंग के लिए जाएगा, राइट। सो आपको क्या करना है, ये बेसिकली सर्कुलर किसके लिए है, तो देखो यहाँ पे मेंशन किया गया है कि is thereby notify to all the concern students, directors, principal, staff and all other concern that Gujarat Technological University has decided to send the answer book of the summer 2024 theory examination for obliterate और पपलिंग। यानी कि 2024 की जो समर की एग्जामिनेशन है, बेसिकली अगर हम बात करें तो अभी कुछ ऐसे रिजल्ट है जिनका रीअसेसमेंट का रिजल्ट जो है वो नहीं आया है। अगर आपने समर 2024 में अगर आपने रेमिडियल दी है तो उसका रीअसेसमेंट का रिजल्ट नहीं आया है, राइट। सो उन सभी को कंसिडर नहीं करेंगे, बल्कि जो जिसका रीअसेसमेंट का रिजल्ट आ गया है, जैसे कि अगर मैं स्पेशली बात करूँ तो M E sem two remedial, even M E sem one remedial, उनका रेगुलर का रिजल्ट वो सभी आ गए हैं, राइट। सो अगर हम उन दोनों को कंसिडर करें तो वो एक कंप्लीट प्रोसीजर हो गई है, राइट। तो ऐसी प्रोसीजर जिनकी हो गई है, यानी कि जिसका रिजल्ट अवेटेड में नहीं है, तो उन सभी स्टूडेंट्स को इन्फॉर्म किया जाता है कि वो सब समर 2024 की कैटेगरी में आते हैं और उन सभी स्टूडेंट्स की जो थियरी एग्ज़ाम है तो उनका सभी का आंसर बुक जो है वो पपलिंग के लिए जाएगा, यानी कि रिसाइकल होने के लिए जाएगा। बट अगेन यहाँ पे मेंशन किया जाता है कि अगर किसी स्टूडेंट्स को फिर भी कोई क्वेरी है तो देखो यहाँ पे मेंशन भी किया गया है, those who need any information related to their answer book may submit an application only in writing in the university on before October twenty, twenty-fifth of October 2024, right. So यहाँ पे मेंशन किया गया है कि समर 2024 में जी जो भी स्टूडेंट्स ने एग्ज़ाम दी है, राइट, सो अगर वो आंसर बुक अपनी व्यू करना चाहता है तो आपको एप्लीकेशन जो है वो देनी पड़ेगी। अब now the question कि भाई कौन सी एप्लीकेशन और कहाँ पे देनी है, तो देखो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक GTU की ईमेल आईडी डाली है, तो वहाँ पे आपको मेल करना है, एप्लीकेशन करना है, यानी उसका मतलब होता है कि आपको GTU में मेल करना है, राइट। सो आपको मेल करना है, सब्जेक्ट में आप अपना आंसर बुक जो है वो देखना चाहते हो तो उस सब्जेक्ट का कोड, आपका नाम, आपका एनरोलमेंट नंबर, आप किस कॉलेज से हो, आपका मोबाइल नंबर, वो सभी डिटेल्स जो है वो देनी है GTU में, राइट। तो आप जो है वो अपनी आंसर बुक जो है वो देख सकोगे। और यहाँ पे लास्ट डेट मेंशन की गई है twenty fifth of October, right. The university will consider any request related to the answer book after the aforementioned date, यानी कि अगर ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर से लेट हुआ तो ये GTU कुछ नहीं कर सकता, राइट। सो अगर आपको आंसर बुक व्यू करनी है तो आप ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अक्टूबर से पहले ये एप्लीकेशन आपको सबमिट करनी होगी, राइट। सो फ्रेंड्स, ये सर्कुलर में बस इतना ही। ऐसे ही GTU की ओर से जो कोई भी इंपॉर्टेंट सर्कुलर आता है, जो कोई भी रिजल्ट आता है, तो वो मेरी Instagram पे भी मैं अपलोड कर देता हूँ, तो आप मेरी Instagram पे भी मुझे फॉलो करना मत भूलें। साथ ही में मैं मेरी एक WhatsApp चैनल है तो उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देता हूँ, तो आप WhatsApp चैनल पे भी ज्वाइन हो जाइए। Thank you so much for watching my video.